आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हम dara shikoh के बारे में देख रहे हैं। पार्ट वन जो है वो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, ये उसका पार्ट टू यानी कि भाग दो है। हल्की सी मिस्टेक थी दोस्तों, लेकिन वो बहुत बड़ी भी मिस्टेक थी। देखिए, दारा का मतलब होता है सारी वेल्थ, शको का मतलब होता है आलीशान और शिकोह का मतलब होता है शैतान। तो मैंने गलती से शिकोह लिख दिया था, लेकिन ये शकोह होगा, तो I am really sorry. वो देख लीजिए, मैंने बिल्कुल सही कर दिया है, तो शायद किसी को अब नाराजगी नहीं होगी। dara shikoh के बारे में जान रहे हैं हम, कौन था ये? shah jahan का बेटा था। पार्ट वन में हमने dara shikoh की इंटेलेक्चुअलिटी के बारे में जाना था। आर्ट लवर था, प्रेमी था भैया, वीणा सितार सब बजा लेता था, शेरो शायरी का बड़ा शौक था, डूबा रहता था भैया, किताबों में डूबा रहता था, वो सब हमने देखा था। और shah jahan का फिर क्या पूरा का पूरा सिनारियो था कि dara shikoh shah jahan का सबसे चहेता पुत्र था। क्यों? इसके दो रीजन है। सबसे पहली बात तो पहला पुत्र था, सबसे बड़ा पुत्र था। dara shikoh shah jahan को जब हुआ था तो उसकी सारी बेटियां थी, तो उसने अजमेर में जाके ये प्रार्थना की थी, ये फरियाद लगाई थी कि मुझे एक वारिस दे दे, तो dara shikoh हुए। फिर उसके बाद dara shikoh जब हुए तो इनका नेचर ऐसा होता गया, इनका कैरेक्टर ऐसा बनता गया कि बहुत ज्यादा रिलीजियस टॉलरेंट हो गए, लोग इनको प्यार करने लगे, लोग, लोगों ने सरेंडर करना शुरू कर दिया इनके आगे, और ये धर्म निरपेक्ष थे, सारे धर्मों को स्पेशली हिंदुइज्म और मुस्लिम को इन्होंने, इस्लाम को इन्होंने ज्वाइन कर दिया। तो उन्होंने बोला भैया मोटिव तो एक ही है, लड़ने से कोई फायदा नहीं है। तो इसलिए ये सारी की सारी चीजें देखते हुए shah jahan ने बोला मेरा वारिस तो दारा ही होगा, चाहे जो हो जाए, लेकिन बाकी के तीनों बेटों का क्या? हम देखेंगे इस बार इस पार्ट में कि किस तरीके से युद्ध हुआ और ये जो सक्सेस, सक्सेशन का जो वॉर था, वॉर ऑफ सक्सेशन जिसको बोलते हैं ना, तख्त के लिए जो लड़ाई थी, पीकॉक थ्रोन किसके हाथ में गई, हम देखेंगे। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। हिंदी में भी पीडीएफ अवेलेबल है दोस्तों, आप StudyIQ के ब्लॉग्स को विजिट करिए। हमने हर exam को कवर किया, आप इन नंबर्स पर कॉल करिए, वेबसाइट विजिट करिए। ये देख लीजिए मुगल एम्पायर है, पूरा मैप है, काबुल से लेकर कश्मीर तक, काबुल से लेकर बंगाल तक और कश्मीर से लेकर पूरा कावेरी तक, मतलब साउथ तक, ये पूरा मुगल एम्पायर है जब तक औरंगजेब था। जब तक औरंगजेब था तो ये पूरा का पूरा, इसमें साउथ में काफी विशाल स्टेट थे औरंगजेब के, ठीक है, डायरेक्टली तो उसने नहीं जीते थे। तो I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी, क्योंकि, क्योंकि सोलह से अस्सी तक तो शिवाजी ने औरंगजेब की नाक में दम कर दिया था, है ना। तो दोस्तों ये मुगल एम्परर्स हैं जो आए, शहंशाह हिंदुस्तान बाबर आया सबसे पहले पंद्रह सौ छब्बीस से पंद्रह सौ तीस तक, हुमायूं आया, ठीक है, पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ चालीस, फिर पंद्रह साल शेरशाह का रूल, और उसके बाद पंद्रह, पंद्रह सौ पचपन से पंद्रह सौ छप्पन।
और आपको बता दूं कि बाबर ने जो लड़ाइयां लड़ी वो मैंने सारी कवर की हुई हैं। पांच लेक्चर्स मैंने लिए हैं जो बैटल्स बाबर ने लड़ी और उसने जो रूल अपना स्टैब्लिश किया, मुगल रूल जो है यहां से स्टैब्लिश हो गया। और फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत से वो पूरी शुरुआत है, आप देख लीजिएगा। हुमायूं और शेर शाह ने जो बैटल लड़ी वो भी मैंने बताया है, अकबर के बारे में भी पूरा बताया है, जो बैटल्स लड़ी हैं बैटल सीरीज में ये सारे लेक्चर्स हैं, आप देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। वैसे मैं सेपरेट बायोग्राफी सबकी कवर करूंगा दोस्तों। इस्लामिक इन्वेडर्स या इस्लाम रूल इन इंडिया, इसमें मैं पूरी एक सेपरेट सीरीज लेके आऊंगा, या तो मार्च लास्ट या फिर अप्रैल फर्स्ट वीक में। उसमें मैं मोहम्मद घोरी से पूरा वो कवर करूंगा कि उसके बाद फिर स्लेव डायनेस्टी आए, फिर तुगलक्स आए, मतलब खिलजी आए, फिर तुगलक्स आए, उसके बाद फिर मुगल्स, वो सब मैं पूरा एक सेपरेट लेक्चर सेपरेट सीरीज में कवर करूंगा। फिर जहांगीर आया, जहांगीर 1605 से लेकर 1627, shah jahan 1627 से 1658 और औरंगजेब 1658 से लेकर 1707 तक। तो औरंगजेब और अकबर ये दो ऐसे <laughs> राजा हैं, ये दो ऐसे शहंशाह हैं हिंदुस्तान के, जमीन आसमान का आ, अंतर है। अकबर पूरब, औरंगजेब पश्चिम। लेकिन dara shikoh को बिल्कुल अकबर द्वितीय बोला जाता था कि अगर इसका रूल हो गया। हालांकि इस लेक्चर में दोस्तों हम एक और चीज देखेंगे कि अगर dara shikoh भारत का शहजादा बन जाता, भारत का शहंशाह बन जाता, तो भारत किस तरीके से होता, उसके भी आउटकम्स देखेंगे क्योंकि बहस चलती रहती है। दूसरी चीज देखेंगे औरंगजेब के भी बारे में थोड़ा जानेंगे, बहुत डीपली हम तब देखेंगे जब औरंगजेब की बायोग्राफी में रिव्यू करूंगा। लेकिन औरंगजेब के बारे में जानेंगे कि क्या औरंगजेब वाकई ही एक शैतान था या ये जो चीजें हैं ये एग्जैजरेटेड है, वो सारी चीजें हम देखेंगे। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। shah jahan और मुमताज के चार बेटे थे, सबसे बड़ा dara shikoh, फिर शुजा, फिर मुहिउद्दीन जिसको औरंगजेब बोला जाता था, और इसको आलमगीर की भी इसने उपाधि ली थी जब इसका कोरोनेशन हुआ था सोलह सौ अट्ठावन में, और फिर मुराद बख्श। ठीक है, शुजा, मुराद बख्श, dara shikoh, तीनों को इसने मरवा दिया था, मार दिया था जान से। और आपको मैं बताऊंगा यहां पे औरंगजेब कितना ज्यादा इस, इसने बुद्धि लगाई थी और कितनी जबरदस्त स्ट्रैटेजी जो थी वो औरंगजेब ने अपनाई थी। औरंगजेब ने साम दाम दंड भेद, वो कहते हैं ना everything is fair in war, ये बिल्कुल औरंगजेब ने अप्लाई किया, ये बिल्कुल अप्लाई किया औरंगजेब ने हर तरीके से। कभी कोई नींद में सो रहा है उसको मरवा दिया, कोई शराब पी के लेटा हुआ है उसको मरवा दिया, इस तरीके से औरंगजेब ने किया है अपने भाइयों के साथ ऐसा धोखा। पहले अपने सारे भाइयों को इसने अपने साथ मिला लिया, उसके बाद एक एक को मरवा दिया। इस तरीके से इसने इसकी स्ट्रैटेजी थी। अभी हम देखेंगे। अब दोस्तों मैंने इससे पहले आपको बताया था कि सोलह सौ पंद्रह, बीस मार्च सोलह सौ पंद्रह को dara shikoh का जन्म होता है shah jahan के यहाँ। shah jahan के चार बेटे अभी मैंने बता दिए। तो dara shikoh अपने पिताजी के बहुत ज्यादा करीब होता है। आपको बता दूं, मुराद को गुजरात दिया गया था, शुजा को बंगाल दिया गया था, उसके बाद औरंगजेब को दक्कन दिया गया था, dara shikoh को पंजाब दिया गया था। और dara shikoh को यह बोला था shah jahan ने, बेटा मुझसे दूर मत जाना, तुम दिल्ली और आगरा में ही रहो। उस समय भारत की मतलब मुगलों की राजधानी क्या थी? दिल्ली, ठीक है ना। तो दिल्ली में ही रहो। यहां पे किला मुबारक, जिसको लाल किला भी बोला जाता है, रेड फोर्ट, जो कि इस समय टूरिस्ट स्पॉट है, बड़ा ही बहुत ही अच्छी जगह है। तो shah jahan जो है वो दूर जाने ही, ही नहीं देता था, dara shikoh को इतना प्यार करता था, बड़ा ही मानता था। आपको पता है जब dara shikoh का उसने कटा हुआ सर देखा था shah jahan का, औरंगजेब ने shah jahan जब shah jahan को जब नजर बंद कर लिया था तो औरंगजेब ने उनको कटा हुआ सर भेज दिया था कि देख लो और याद रखो औरंगजेब कौन है। तो जब shah jahan ने पहले तो बहुत खुश हुआ, उसने सोचा औरंगजेब का सर है या मेरा बेटा dara shikoh जंग जीत गया, बहुत खुश हुआ। लेकिन जब उसने उसका सर देखा dara shikoh का, वहीं बेहोश हो गया। और फिर खैर छोड़िए उसे, है ना। तो दोस्तों ऐसा है कि dara shikoh जो है, हाँ, तो dara shikoh की ये कहानी आगे बढ़ती है। अब दोस्तों dara shikoh वैसे तो बहुत ही रिलीजियस टॉलरेंट थे, समझदार इंसान थे, और हिंदू को भी एक उनके हाथ में कुरान थी और एक में उपनिषद था, वेद थे। लेकिन दिक्कत ये थी कि dara shikoh अंधाधुंध योगियों की बातों में भरोसा करते थे। आपको बता दूं कि जब कांधार पे कब्जा हो गया था तो dara shikoh को भेजा गया था। dara shikoh ने बोला मैं जो है मिलिट्री का नेतृत्व नेतृत्व करूंगा, आई बी कमांडर। तो अब वहां पे कांधार गया तो कांधार में वो योगियों को ले गया, वो तांत्रिक को ले गया। उसमें एक तांत्रिक बार बार बोलता रहा कि परेशान मत होइए, अभी मैं झाड़ फूक कर रहा हूं। उछलता रहता था वो, कूदता रहता था, इधर उधर फांदता रहता था और बोलता है कि वहां पे मैं फरिश्तों की हेल्प से वहां पे लोगों को कब्जे में ले रहा हूं और जैसे ही लोग मेरे बस में हो जाएंगे तब आप अटैक करिएगा। तो यहां पे बार बार युद्ध को ठाला गया, कांधार पे वो कब्जा नहीं कर पाया था। और जब उसने फाइनली युद्ध किया तो बहुत ज्यादा मुगल आर्मी को नुकसान झेलना पड़ा था। तो जब वापस आया dara shikoh वापस आया, शिकस्त हुई थी dara shikoh की, लेकिन यहां पे shah jahan ने ऐसा उसका स्वागत किया जैसे वो सुल्तान हो। तो इसी से आप देख सकते हैं dara shikoh की हर गलती माफ और औरंगजेब की छोटी से छोटी गलती पे सजा दी जाती थी। भैया औरंगजेब से तो जागीरदारी छीन ली गई थी ना, सूबेदारी, आई मीन गवर, सूबेदार मतलब गवर्नर, ठीक है, तो गवर्नरशिप तो छीन ली गई थी सिंध और मुल्तान की, उसको डेक्कन भेज दिया गया था।
तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी। लेकिन दोस्तों अब खतरनाक चीज होने वाली है। बहुत सारी चीजें दोस्तों और भी हुई थी, मैं इतना डीपली फिलहाल नहीं जाऊंगा, ठीक है। लेक्चर बेकार में लंबा करने से कोई फायदा नहीं, और उतना जानना है अगर आप तो आप पढ़ सकते हैं, किताबें हैं dara shikoh ने खुद लिखी हुई हैं, आप पढ़ सकते हैं। अगर आपको बहुत ज्यादा डीप में जाना है, अगर आप वाकई में इंटरेस्टेड हैं इस पूरे के पूरे सीन्स के लिए या जो ये पूरे का पूरा ये जो स्टोरी चल रही है, तो आप जा सकते हैं। इतना आपको जानना जरूरी नहीं है, मेन चीज मैं आपको बता रहा हूं। तो दोस्तों अब प्रॉब्लम हो गई सोलह सौ सत्तावन जब shah jahan बीमार पड़ा। अब देखिए क्या होता है, यहां पे चारों बेटों ने, चारों नहीं, dara shikoh को आप छोड़ दीजिए, तीनों बेटों ने ये बिल्कुल, क्योंकि ये र्यूमर फैल गई थी कि shah jahan मर गए, ठीक है, shah jahan जो है वो स्वर्ग को सिधार गए और shah jahan का देहांत हो गया, ये अफवाहें फैल गई थी। यहाँ पे तीनों बेटों ने बोला कोई बात नहीं, shah jahan गए, अब असली जंग। सब इसी का वेट कर रहे थे, औरंगजेब इसका वेट कर रहा था। औरंगजेब तो बिल्कुल ताक में बैठा हुआ था कि किस तरीके से हमारे पिताजी ऊपर जाएं तो हम जाके अटैक करें। और बाकी दो बेटे भी देखिए, तीनों बेटों, तीनों बेटे जो है वो dara shikoh से बहुत ज्यादा जलते थे, और इनको यह भी पता था कि अगर shah jahan जिंदा रहा तब तो वो किसको नियुक्त करके जाएगा, वो तो अगला सुल्तान जो है वो dara shikoh को ही बना के जाएगा। Problem, struggle for power start, peacock throne किसकी होगी, इसके लिए ये जंग जो है वो शुरू हो गई। और शाह शुजा ने सबसे पहले बोला कि आज से मैं हूं mughal emperor और बंगाल मेरा है। तीनों तरफ से हमला होने वाला था। इधर औरंगजेब, देखिए औरंगजेब की पोजीशन सबसे ज्यादा मजबूत थी क्योंकि औरंगजेब बहुत जबरदस्त मिलिट्री कमांडर था। औरंगजेब लड़ लड़ के वो इतनी बढ़िया स्ट्रैटेजी बनाता था कि उसके सामने कोई टिक नहीं पाता था। आप खुद सोचिए, शिवाजी जैसे गजब के जनरल को, गजब के राजा को अगर औरंगजेब ने टक्कर दी तो इसका मतलब वो बहुत जबरदस्त स्ट्रैटेजिस्ट होगा। तो दोस्तों ऐसा है कि औरंगजेब की ताक, ताकत बहुत ज्यादा थी, मिलिट्री कमांडर्स उस पर बहुत ज्यादा भरोसा करते थे और उसने अच्छी खासी मिलिट्री बना रखी थी, आर्मी बना रखी थी। आपको पता है कि जब बैटल ऑफ समूहगढ़ हुई थी तो औरंगजेब की चालीस हजार की सेना थी और dara shikoh की साठ हजार की सेना थी, और dara shikoh को हर कोई सपोर्ट कर रहा था। dara shikoh के पास पूरी मुगल आर्मी थी, dara shikoh के पास राजपूतों का सपोर्ट था, उसके बावजूद dara shikoh नहीं जीत पाया। तो आप सोच लीजिए फिर कितना ज्यादा ताकतवर रहा होगा उस समय औरंगजेब। तो औरंगजेब जो है, औरंगजेब ने औरंगजेब ने भी अपनी आर्मी जो है वो आगरा की ओर मार्च की और तीनों तरफ से इधर मुराद ने भी अपनी जो आर्मी है वो लेके आ रहा था। अब यहां पे shah jahan का मूड खराब होना शुरू हो गया है। तीनों बच्चों ने अपने पिता के लिए रिबेल कर दिया था। shah jahan के साथ राजपूत हैं, क्योंकि अकबर ने सबको कंसोलिडेट कर लिया था, राजपूत राजपूत सब मिल गए थे, तो shah jahan के साथ राजपूत हैं, उसका बेटा है dara shikoh वर्सेस तीन बेटों के साथ उसकी जंग, जंग है, शुजा, मुराद और औरंगजेब। अब इसमें जीते का कौन? खाली औरंगजेब, बाकी तीनों को साइड में लेके मार देगा ये। तो हुआ क्या था दोस्तों, जब शाह शुजा ने बोला कि मैं एम्परर हूं बंगाल का और आगरा गया, ठीक है, तो इधर औरंगजेब भी गया। अब दोस्तों ऐसा है कि ये जो चीजें हुई dara shikoh ने अपने हाथ में ली और dara shikoh ने shah jahan को ये बोला कि हम अटैक करते हैं और shah jahan ये माना भी। अच्छी खासी आर्मी थी dara shikoh की, सब सपोर्ट कर ही रहे थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ, प्रॉब्लम्स हो गई। दो बैटल हुई थी, ठीक है, दो मेन बैटल हुई थी। एक तो बैटल ऑफ बहादुरगढ़ थी और दूसरा battle battle of Samugarh. Battle of Samugarh यही डिसाइसिव बैटल थी दोस्तों, ठीक है। अब इसमें हुआ क्या था कि यहां पे देखिए जो शुजा है, ठीक है, वो तो अलग है, ठीक है। शुजा बैटल ऑफ बहादुरगढ़ में जयसिंह से लड़ रहा था, ठीक है, तो शुजा की हालत खराब हो गई थी। लेकिन यहां पे औरंगजेब ने मुराद को अपने साथ मिला लिया था और औरंगजेब मुराद जो है बैटल ऑफ समूहगढ़ को लड़ रहे थे और यहां पे वो सीधा भिड़ गए आ, आ, क्या कहते हैं कि dara shikoh से। तो प्रॉब्लम ये हो गई दोस्तों कि dara shikoh, अब भाई बहुत ही अच्छा मिलिट्री स्ट्रेटेजिस्ट, दारा जो मुगल आर्मी थी, shah jahan की जो आर्मी थी जिसको dara shikoh लीड कर रहा था, ठीक है, इसको बहुत नुकसान पहुंचाया औरंगजेब ने। दूसरी चीज ये हुई दोस्तों कि एक के बाद एक जनरल्स को मारना शुरू कर दिया। तो यहां पे dara shikoh टेंशन में आ गया और dara shikoh अपनी हाथी से उतर के वो अपने घोड़े पे बैठा। अब वहां से वो घोड़े से भागा, क्यों? क्योंकि वो लीड करना चाहता था उस तबके को, उस सेक्शन को जो हार रही थी, ठीक है ना, वो वीकर सेक्शन को लीड करने गया। तो जब वो वीकर सेक्शन को लीड करने गया, क्योंकि वो हार रहा था, तो यहां पे लोगों ने जो उसकी सेना थी, जो उसके सोल्जर्स थे, ये समझा कि छोड़ के भाग रहा है, ये बैटल छोड़ के भाग रहा है। दूसरी चीज, वो बिल्कुल गायब हो गया, डिसअपियर हो गया, dara shikoh डिसअपियर हो गया। तो यहां पे लोगों को, वहां पे सोल्जर्स को ये लगा, से, सेना को ये लगा, जो सिपाही थे, कि या तो dara shikoh मारा गया है या फिर वो छोड़ के भाग गया है। अपने लीडर का अगर ऐसा अंजाम हो या एक इस तरीके की अफवाह फैल जाए कि तुम्हारा लीडर तो गया काम से, वहां पे उसी वक्त सेना का मोराल डाउन। तो आधे लोगों ने तो बैटल छोड़ी दी, आधे लोग, मैं क्यों कह रहा हूं, आधी आधे सिपाहियों ने तो बैटल छोड़ी दी कि भैया हमसे ना हो पाएगा। तो यहां पे ये बैटल ऑफ समूहगढ़ इस तरीके से जीती गई। बहुत सारी दोस्तों टेक्निकल डिटेल्स है इसमें, फिलहाल मैं उसमें मैं अभी नहीं जा रहा हूं, ठीक है। अगर आप चाहेंगे तो मैं इस पर सेपरेट लेक्चर बना दूंगा। मुझे पता है दोस्तों मेरी बैटल सीरीज रुक गई है, वो कंटिन्यू नहीं हो पाई है, मॉडर्न इंडिया पे आने वाले थे, बहरहाल कोई बात नहीं, उसको हम फिर कंटिन्यू कर लेंगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों ऐसा है कि बैटल ऑफ समूहगढ़ dara shikoh फिर हार गया और यहां पे औरंगजेब और मुराद की आर्मी ने जीत लिया, ये चीज हुई। अब यहां पे मुराद जो था मुराद बहुत शराब पीता था। एक दिन शराब पी के वो नशे में एकदम धुत था और पड़ा हुआ था, तो वहां पे औरंगजेब ने मुराद को मरवा दिया। तो अपने भाई को मरवा दिया, एक भाई खत्म, दो बाकी, dara shikoh और शुजा। शुजा को इसने बंगाल का गवर्नर बना दिया। तो एक दिन जब औरंगजेब वॉर पे था, ठीक है, तो यहां पे आगरा खाली था। शुजा ने सोचा कि मैं आगरा पे अटैक करता हूं। उसने आगरा पे अटैक किया। औरंगजेब ने अपने बड़े बेटे को भेजा। शुजा ने उसके बड़े बेटे को कन्विंस कर लिया कि मेरे साथ आ जाओ, मिल के हम क्या करेंगे, औरंगजेब को हरा लेंगे, हरा देंगे। तो यहां पे जब औरंगजेब को पता चला कि उनका बड़ा बेटा उनके साथ शामिल हो गया, मूड खराब हो गया, बैटल हुई, शुजा को भगा दिया गया, खदेड़ दिया गया, उसके बच्चे को कैप्चर कर लिया गया, औरंगजेब जीत गया। शुजा भाग गया अराकान बर्मा, वहां पे उसको मार दिया गया। तो दो भाई खत्म, शुजा और मुराद दोनों खत्म। बचा कौन है? dara shikoh। dara shikoh जैसे ये बैटल खत्म हुई, इसके बाद ये सबसे पहले गया, पहले भागा गुजरात। गुजरात में भी इसने कोशिश की कंसोलिडेट करने की कोशिश की, वहां पे लोगों को मिलाने की, राजाओं को मिलाने की कोशिश की। एक और बैटल भी हुई, लड़ाई भी हुई, लेकिन वो कोई फर्क नहीं था दोस्तों। ये कोई मिलिट्री कमांडर था नहीं, मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक है, पार्ट वन में बताया था कि dara shikoh अलग था। एक, एक इंसान जिसके हाथ में किताब हो, जो इंटेलेक्चुअल, अगर आप उसको बोलेंगे जाके लड़ो, वो थोड़ी ना लड़ पाएगा। और सेम गोज फॉर जो एक वॉरियर है, अगर आप उसमें बोलेंगे कि सब कुछ छोड़ छाड़ के पढ़ो, तो ऐसा हो नहीं पाता है। तो भैया जो अलग अलग ट्रेड्स हैं, अब हर कोई जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स होता नहीं है, तो हर जितने भी ट्रेड हैं हर किसी का एक पर्टिकुलर काम होता है, जिसका काम उसी को साझे, ठीक है। तो यहां पे ये चीज थी। तो सबसे पहले गया गुजरात, गुजरात से अपने बच्चों के साथ गया, मतलब अपने बच्चों और अपनी बीवी को लेके गया था। उसका छोटा बेटा सीपीआर शिको भी उसके साथ था। और वहां पे ये इस भागा दौड़ी में उसकी पत्नी नादिरा बेगम की तबीयत खराब हो गई और उसकी वहां पे मृत्यु हो गई। अब नादिरा बेगम चाह रही थी कि हिंदुस्तान में उसको दफनाया जाए, क्योंकि दोस्तों, लेकिन ये मुमकिन नहीं था, क्योंकि गुजरात से ये सीधा <clears throat> गुजरात से ये सीधा पाकिस्तान गया, ठीक है, पाकिस्तान गया, पाकिस्तान के लाहौर में, और वहीं पे ही इसकी पत्नी नादिरा बेगम की इसका स्वर्गवास हो गया। और वहां पे ही फिर नादिरा बेगम चाह रही थी कि हिंदुस्तान में दफनाया जाए, लेकिन ये नामुमकिन था क्योंकि हिंदुस्तान में औरंगजेब इंतजार कर रहा था। तो उसको लाहौर में ही, वहां पे बहुत बड़ा मौसोलियम भी बना है दोस्तों नादिरा बेगम का, वही उनकी कब्र है, वहां पे दफनाया गया। आप अपने बेटे सिपिहर शिको के साथ ये गया अफगानिस्तान। वैसे तो पर्शिया जा रहा था, लेकिन इसने डिटोर ले लिया अफगानिस्तान के लिए। अफगानिस्तान में जीवन मलिक, इसको उसने मतलब जीवन मलिक इसका दोस्त था, dara shikoh तो कम से कम यही समझता था कि Malik Jeevan, I am really sorry उल्टा नाम बोल दिया, मलिक जीवन जो है वो मेरा दोस्त है, क्योंकि जब shah jahan उसके क्राइम्स के लिए, उसके जुर्म जुल्म जुल्म के लिए उसको मारने वाला था, तब उस समय दो बार, एक नहीं दो बार dara shikoh ने उसकी जान बचाई थी। अपने पिता से बोला था, shah jahan से बोला था कि मलिक जीवन को छोड़ दिया जाए, तो मलिक जीवन के यहाँ ये चला गया। इसका बेटा सीपीआर शिकोह इसके साथ था, उसने बोला कि पिताजी ऐसा मत करो, लेकिन वो वहीं पे रहा। ठीक है, प्रॉब्लम ये हो गई कि मलिक जीवन के साथ इसको लगा, dara shikoh को लगा कि मलिक जीवन मेरा दोस्त है, लेकिन मलिक जीवन ने रात में ही अटैक कर दिया जब ये लोग टेंट में सो रहे थे, इसका बेटा और dara shikoh, dara shikoh और उनका बेटा। उसके बाद उसको औरंगजेब को सौंप दिया। तो ये इतनी बड़ी धोखेबाजी की थी भैया मलिक जीवन ने, आप देख लीजिए। इधर क्या हो रहा है, औरंगजेब जीत गया, औरंगजेब के दोनों भाई मर गए। औरंगजेब ने क्या किया, आगरा को पूरी तरीके से कब्जे में ले लिया, shah jahan की वाटर सप्लाई काट दी, shah jahan की आर्मी को अपने कब्जे में लिया और shah jahan को नजरबंद कर दिया सोलह सौ अट्ठावन में। इधर dara shikoh को कैप्चर कर लिया जा चुका है और dara shikoh अब आ रहे हैं हिंदुस्तान। औरंगजेब के सामने आए, औरंगजेब सामने तो वैसे नहीं आए थे, औरंगजेब ने बोला कि इसको पूरे दिल्ली में घुमाया जाओ, बहुत बनता फिरता है ना कि मैं बहुत बड़ा इंटेलेक्चुअल हूं तो पूरी दिल्ली में घुमाओ। वैसे ये मैसेज था दोस्तों, औरंगजेब एक मैसेज भेजना चाहता था कि तुम्हारा बादशाह मैं हूं। तो एक मरियल से हाथी पे दोस्तों इसको बैठाया, बैठाया गया dara shikoh को। कपड़े बिल्कुल फटे, भिखारियों जैसी हालत थी, जो इसने चोगा भी पहन रखा था, कपड़े भी पहन रखे थे, उसमें भी खून के दाग थे, और वो भी जोगा चोगा इसने एक गरीब को दे दिया था, एक भिखारी को दे दिया था, जिसने एक फरियादी को दे दिया था, जिसने बोला कि मुझे बहुत जरूरत है। जब लोगों ने ये नजारा देखा, लोग फूट फूट को रोने लगे, औरंगजेब को कोसने लगे, उनको श्राप देने लगे। अब दोस्तों यहां पे दो चीजें हो सकती थी। जब औरंगजेब को यह पता चला कि ऐसा हो गया है और लोग इतना ज्यादा सिंपैथाइज कर रहे हैं, अगर dara shikoh को उस समय नहीं मारा जाता तो यकीनन आप मान के चलिए सिविल वॉर हो सकती थी। लोगों को dara shikoh आसानी से परसुएट कर सकता था और रिवोल्ट हो सकता था औरंगजेब के खिलाफ। तो औरंगजेब ने तुरंत ही आनन फानन में डिसीजन लिया कि dara shikoh को भी मार देते हैं। दूसरी चीज ये थी कि वैसे भी वो एक कोई तख्त का वारिस कोई और नहीं होना चाहिए, मैं ही रहूं, अकेला रहूं तो ज्यादा बेटर है, ये भी औरंगजेब ने सोचा। तीसरी चीज, जब इसने पूरा कंसल्ट किया, दरबारी बुलाए, तो सबने ये बोला कि आप इसको मार, मार दीजिए, dara shikoh को एग्जीक्यूट कर दीजिए, क्योंकि ये तो काफिर है। ये बोलता है ये इस्लामिक जो, जो मुस्लिम की टीचिंग्स है, जो इस्लाम की टीचिंग्स है, उनको बिल्कुल किनारे रखता है और इसने हिंदुओं के ग्रंथ पढ़े हैं, ये इसने मंदिर बनवाए हैं, तो इसको तो बिल्कुल मार दीजिए, ये बिल्कुल काफिर है, ये इस्लाम के लिए एक नासूर है। तो इस तरीके से औरंगजेब का ब्रेन वॉश भी किया गया। तो औरंगजेब ने फाइनली ये डिसीजन लिया कि dara shikoh को मार दिया जाए। dara shikoh को मारा, dara shikoh और उसका बेटा रात में खाना बना रहे थे, जहां पे इसको नजरबंद किया था, ठीक है ना, वहां पे खाना बना रहे थे। तो वहां पे फिर आर्मी आती है, इनको पकड़ के लेके जाते हैं। बेटे के सामने, सिपिहर शिकोह के सामने dara shikoh का सर कलम किया जाता है और उसके बाद dara shikoh का सर धुलवाया जाता है तस्तरी में। फिर औरंगजेब को पेश किया जाता है, औरंगजेब उसको देखता नहीं है। औरंगजेब फर्दर उसके तीन टुकड़े करवा के shah jahan को भेजता है, जो कि नजरबंद था। shah jahan को जब भेजा आगरा के किले में, shah jahan खुश हो गया। shah jahan ने सोचा कि ये औरंगजेब का है या ये मतलब मेरा बेटा जीत गया, dara shikoh जीत गया, बहुत खुश था। लेकिन जब उसने वो हटाया, वहीं वो बेहोश हो गया shah jahan कि ये तो मेरे सबसे चहेते बेटे दारा का सिर है। जहानारा जो कि बहन थी dara shikoh की, औरंगजेब की भी बहन थी, shah jahan की बेटी थी, उसने औरंगजेब को यह प्रस्ताव दिया कि आप ये जो पूरा एम्पायर है ये बांट लो अपने भाइयों में, लेकिन औरंगजेब ने इसको भी नकार दिया। उसके बाद जहानारा ने यह फरियाद लगाई कि मुझे shah jahan की सेवा में ही फिर, क्योंकि वो बहुत बूढ़े हैं और हमारे पिता हैं, तो उनकी सेवा करनी है। तो फिर औरंगजेब ने यह ग्रांट किया और उसके बाद जहानारा भी shah jahan के साथ रही। और सोलह सौ छियासठ, आठ साल बाद 1666 में shah jahan का देहांत हो गया। तो ये कहानी पूरी की पूरी खत्म। <clears throat> ये जो पारिवारिक कलह थी, गद्दी के लिए कलह थी, ये खत्म। और औरंगजेब ने सोलह सौ अट्ठावन में अपना कोरोनेशन किया और अपने आप को आलमगीर घोषित किया, नया नाम लिया औरंगजेब, मोइनुद्दीन को मोइनुद्दीन को हटा दिया। तो ये पूरी की पूरी कहानी थी दोस्तों, ये जो सब कुछ हुआ, अब ये सब मैं आपको बता चुका हूं। और आपको एक और चीज बता दूं, इसके मरने के बाद, dara shikoh के मरने के बाद औरंगजेब ने इसकी लाश को भी पूरी दिल्ली में घुमाया था कि देख लो बेटा ये हाल होगा। लोग बहुत गुस्से में थे दोस्तों। अब औरंगजेब की अगर मैं बात करूं, अब हम थोड़ा सा टेक्निकल चीजों पे आते हैं। अगर औरंगजेब की बात करूं तो औरंगजेब के दो मत है। एक ये बोलता है कि औरंगजेब बहुत क्रूअल था, मोस्ट बारबेरिक, जो भी इसने एक्ट किए बहुत ज्यादा बारबेरिक थे, कत्लेआम मचा दिया इसने, हिंदुओं के मंदिर तोड़वा दिए। आप साउथ में देखें तो बहुत बड़े बड़े टॉल टेम्पल्स है, लेकिन नॉर्थ में नहीं है, मंदिर तोड़वा दिए थे, ठीक है। और ये सच भी है। हिंदुओं पे इसने वापस जजिया लगा दिया जो कि अकबर ने खत्म किया था। यहां पे जो पोस्ट होती थी ना, ठीक है, जो नौकरियां दी जाती थी, वहां पे हिंदुओं को हटा दिया, मुस्लिम को ले आया। तो एक तरीके से कट्टर मुस्लिमवादी हो गया था और हिंदुओं के लिए तो श्राप बन के आया था। दूसरी दूसरी चीज ये है, ये बोला जाता है कि ऐसा नहीं है, आंकड़े बहुत एग्जैजरेटेड है। औरंगजेब को अपने किंगडम को बचाने के लिए, अपने एम्पायर को बचाने के लिए उसने जो करना था वो किया, ठीक है। अगर वो ये नहीं करता तो ये चीज नहीं होती, मतलब उसका एम्पायर जो है वो मट्टी में मिल जाता। क्योंकि इधर मराठा थे ना दोस्तों, सोलह सौ अट्ठावन में औरंगजेब के पास तो सत्ता आ गई, लेकिन उसने क्या किया, उसके बाद शिवाजी ने ऐसी बैंड बजाई है, ऐसी बैंड बजाई है कि हालत खराब हो गई थी औरंगजेब की। टक्कर बराबर की थी नो डाउट, लेकिन बादशाह कौन था? औरंगजेब, शिवाजी नहीं थे। उसके बावजूद शिवाजी ने वो हालत की थी ना मुगल्स की कि औरंगजेब भैया बाद में मान ही गया था कि मेरी सबसे बड़ी गलती है, मैं शिवाजी से उलझ गया। ठीक है, तो यहां पे दो चीजें हैं। आपको बता दूं, सीपीहर शिकोह जो dara shikoh का बेटा था उसको मरवाया नहीं था, वो जिंदा रहा था और औरंगजेब की ही बेटी से उसने शादी की थी। यह भी मैं बताना चाहता हूं, 1708 में उसका देहांत हुआ था सीपीहर शिकोह जो dara shikoh का सबसे छोटा बेटा था, यह भी मैं आपको बताना भूल गया। तो दोस्तों ऐसा है कि यहां पे औरंगजेब के रूल्स पे भी दो मत है। हालांकि चलिए अच्छा ठीक है, अभी मैं औरंगजेब पे ज्यादा नहीं जाता हूं, जब मैं उसकी बायोग्राफी का रिव्यू करूंगा तब मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। दूसरी चीज, अगर dara shikoh भारत का शहजादा बनता तो क्या होता? बहुत कुछ बदल जाता दोस्तों, बहुत ज्यादा कुछ बदल जाता। औरंगजेब की नीति यह थी कि मैं ही राजा हूं, dara shikoh की यह नीति नहीं थी। हालांकि इसमें भी तीन पॉसिबिलिटी हैं। देखिए, एक तो यह हो सकता था कि dara shikoh शायद हिंदुस्तान को नहीं संभाल पाता। क्यों? क्योंकि यहां से मराठाओं का इन्वेजन तो होता ही होता। मराठा जो थे वो तो लगातार यही कोशिश कर रहे थे ना भैया, वो खुद भी बहुत ज्यादा प्राउड लोग थे वो, ठीक है ना, उनमें जो गर्व था वो तो किसी में नहीं। तो वहां पे वो तो वॉरियर थे। ये बिल्कुल शिवाजी द्वारा कोशिश हुई और बाद में पेशवाओं द्वारा कि भैया पूरे हिंदुस्तान में ये हिंदवी स्वराज आया जाए। तो यहां पे हो सकता है dara shikoh इसको हो क्या सकता है वो नहीं झेल पाता, तो इनएफिशिएंट रूल होता ये। और बाहर से भी अगर इन्वेजन होता तो dara shikoh शायद नहीं झेल पाता, क्योंकि वो बिल्कुल अलग था, एक मिलिट्री कमांडर नहीं था। दूसरी चीज ये हो सकती थी दोस्तों कि अगर dara shikoh एम्परर होता भारत का, तो यहां पे देखिए औरंगजेब के पास चॉइस थी, वो पीसफुल रिलेशन भी बना सकता था, ठीक है, शिवाजी के साथ, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। वो शिवाजी को रिस्पेक्टफुली ट्रीट करता। शिवाजी तो एक बार में मान ही गए थे ना एक टाइम पे कि ठीक है हम तुम किले ले लो और एक ट्रीटी करते, लेकिन औरंगजेब ने फिर उनको धोखा दिया। तो यहां पे अगर शिवाजी के साथ औरंगजेब पीसफुली रहता, अच्छे से रहता, शिवाजी की मैंने बायोग्राफी कवर की है दोस्तों, जो उन्होंने बैटल्स लड़ी हैं वो भी कवर की हैं, सात आठ लेक्चर से देख लीजिएगा। तो यहां पे औरंगजेब कर सकता था, अच्छे रिश्ते बना सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। यहां dara shikoh सफल हो जाता। dara shikoh मराठाओं के साथ पीसफुल रिलेशन रखता, अच्छा, अच्छे से, अच्छे रिलेशंस रखता, रिश्ते अच्छे रखता, तो भारत बदल जाता दोस्तों। शिवाजी की ताकत और मुगलों की ताकत एक हो जाती तो भारत बिल्कुल अलग हो जाता, कोई ब्रिटिश रूल नहीं होता और हम दुनिया के सबसे डेवलप्ड देशों में होते। लेकिन जो है सो है दोस्तों, हुआ ये नहीं, ठीक है। या फिर तीसरी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि dara shikoh पूरा राजा बन जाता और अच्छे से मिलिट्री को लीड, लीड करता। तो ये बहस है दोस्तों, पॉइंट्स ऑफ व्यूज हैं, different different points of views है, बहुत सारे हिस्टोरियंस जो हैं, और ये बहस चलती रहती है कि अगर dara shikoh राजा होता तो ये होता वो होता। बहरहाल जो है वो है, हमको प्रेजेंट में रहना चाहिए, इतिहास जो है वो आपके सामने है, ठीक है। तो इसके बाद औरंगजेब की फिर अलग कहानी शुरू हो गई और फिर वो फिर जीवन भर ताउम्र लड़ाई में उलझा रहा, उसको एक बार भी चैन नहीं मिला। जैसा करोगे वैसा भरोगे। आशा करता हूं ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, जरूर शेयर करिए दोस्तों, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.